सभी को नमस्कार, जय हिंद, राम राम। मैं Sandeep Siwach स्वागत करता हूं आप सभी बच्चों का आपके अपने YouTube channel GK by Sandeep Siwach पर। जो बच्चा पहली बार चैनल के ऊपर विजिट कर रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि मेरे द्वारा जो भी ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है उसका नोटिफिकेशन आप सभी प्यारे बच्चों तक सबसे पहले पहुंच पाए। जैसा कि आप सभी को पता है कि कल हरियाणा विधानसभा के चुनाव की जो तारीखें हैं उसका ऐलान हो चुका है और मेरे बच्चों एक अक्टूबर को हरियाणा के अंदर जितने भी नेता हैं उनकी जो परीक्षा है वो आयोजित की जाएगी। जैसे हम परीक्षा दे के आते हैं तो मेरे बच्चों ऐसे ही उनकी भी ये परीक्षा का दिन होगा और एक अक्टूबर को जो नेताओं की परीक्षा होगी उनका जो परिणाम है वो मेरे बच्चों चार अक्टूबर को आएगा। लेकिन इस दौरान मेरे हरियाणा का वो बच्चा जो रिटन एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा था, जो हरियाणा के अंदर सरकारी नौकरियों के पेपर देने वाला है और उसको ज्वाइनिंग का इंतजार था, तो उन बच्चों का कल से मेरे बच्चों थोड़ा सा जो है ना वो मनोबल गिरा है। वो मनोबल इसलिए गिरा है क्योंकि उनको लगता है कि अब जो है चुनाव आ चुका है, अब भर्तियां बीच में लटका दी जाएंगी, अब तो चुनाव के परिणाम के बाद ही होगा। लेकिन मेरे बच्चों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जब भी आचार संहिता शब्द यूज किया जाता है तो बच्चों को यही लगता है कि भर्ती प्रक्रिया उसी दिन से रुक जाती है। देखिएगा आचार संहिता होती क्या है आप सभी को पता होगा कि आचार संहिता उस दिन मेरे बच्चों लग जाती है किसी भी स्टेट के अंदर, देश के अंदर, जब चुनाव की तारीख का ऐलान होता है। तो कल ऐलान हुआ है तो कल से ही आचार संहिता हरियाणा में लग चुकी है और ये लगी रहेगी बच्चों चुनाव के परिणाम तक। तो इस दौरान कौन से काम किए जा सकते हैं और कौन से काम नहीं होंगे, तो मेरे बच्चों हम जो बात करेंगे वो सरकारी नौकरियों को लेकर करेंगे। पहली बात तो मैं आपको बता देता हूं कि जो कल तक आप लोग जिस जोश से, जिस एनर्जी से पढ़ रहे थे अपनी आगे आने वाली लिखित परीक्षा की तैयारी करने के लिए, उसी एनर्जी से आप पढ़ते रहिएगा। आपकी भर्तियों के ऊपर कोई भी मेरे बच्चों क्वेश्चन मार्क नहीं है। आपकी जो भर्तियां हैं वो होंगी, इलेक्शन से पहले होंगी। कौन सी भर्तियां इलेक्शन से पहले होंगी, कौन सी भर्तियां इलेक्शन के बाद होंगी, या ज्वाइनिंग जो प्रक्रिया है क्या सर वो इलेक्शन से पहले हो सकता है। ग्रुप छप्पन सत्तावन वाले बच्चे खास तौर पे टेंशन में होंगे। बच्चों हरियाणा पुलिस भर्ती का जो पीएसटी दे के आ रहे हैं, जिनकी लिखित परीक्षा 25 तारीख को होने जा रही है, उन बच्चों को भी थोड़ा सा आ, ये क्वेश्चन मार्क उनका आया होगा कि अब तो शायद हमारी ज्वाइनिंग इलेक्शन के बाद ही होगी। या बच्चों ग्रुप डी के जो अन्य पद बताए जा रहे हैं कि एक और लिस्ट आएगी, उन बच्चों को भी ये लगने लगा है कि अब कुछ नहीं होगा, अब तो इलेक्शन के बाद ही ग्रुप डी की ज्वाइनिंग जो बाकी पद हैं उनकी हमें मिलेगी। मेरे बच्चों मैं आपको सारी की सारी बातें इस वीडियो में क्लियर कर देता हूं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे भी हैं जिनको आचार संहिता शब्द का ही नहीं मतलब पता, और वो बच्चे भी बिना बात के टेंशन में आए हुए हैं। तो एक बार ठंडे दिमाग से आप आचार संहिता का प्रोसेस पढ़ो गूगल के ऊपर टाइप करके, तो बच्चों आपको सारा का सारा पता लग जाएगा कि आचार संहिता जिस दिन लग जाती है ना, तो उससे पहले जो भी सरकारी भर्ती प्रक्रिया चल रही होती है उस प्रक्रिया को मेरे बच्चों पूरा किया जा सकता है, उस पे ज्वाइनिंग हो सकती है। कोई भी भारत का जो निर्वाचन आयोग है, चुनाव आयोग है, उसको आपत्ति नहीं होगी। लेकिन बच्चों जिस दिन से ये कोड ऑफ कंडक्ट लग जाता है बच्चों, उस दिन के बाद कोई भी नया एडवर्टाइजमेंट नहीं निकाला जा सकता, या बच्चों उससे पहले किसी भी भर्ती का यदि एडवर्टाइजमेंट निकला हुआ है और उसके ऊपर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है तो मेरे बच्चों आचार संहिता लगने के बाद उसके ऊपर एक्शन नहीं लिया जा सकता है। जैसे नया वाक्य कल हुआ है कि कल आपको पता चला होगा कि हरियाणा के अंदर एक और नई पुलिस की भर्ती आ गई है, तो वो नोटिफिकेशन इसीलिए निकाला गया ताकि आचार संहिता के अंदर तो नया नोटिफिकेशन नहीं निकाला जा सकता था, लेकिन सिर्फ नोटिफिकेशन निकाला गया है। उसके जो फॉर्म है मेरे बच्चों वो सितंबर में भरने शुरू होंगे। तो इसका मतलब प्रोसेस जो है ना वो आचार संहिता लगने से पहले शुरू नहीं हुआ है। तो जो नई पुलिस की भर्ती है ये बिल्कुल भी पूरी नहीं होगी। नई पुलिस की भर्ती एक प्रकार से आप इलेक्शन का स्टंट मान लीजिएगा, लॉलीपॉप मान लीजिएगा कि आपके सिर्फ फॉर्म फॉर्म अप्लाई करवाए जाएंगे, लेकिन मेरे बच्चों इसके ऊपर आचार संहिता लगने से पहले कोई एक्शन नहीं हुआ है। तो इस भर्ती को इलेक्शन से पहले किसी भी सूरत में पूरा नहीं किया जा सकता है, लिखित परीक्षा नहीं ली जा सकती है मेरे बच्चों, आपका रिजल्ट नहीं आ सकता है, आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो सकती है। तो जो कल आपके नोटिफिकेशन आए हैं ना, तो वो सारी की सारी भर्तियां इलेक्शन के बाद होंगी, लेकिन उससे पहले जिन भर्तियों के ऊपर प्रोसेस चल रहा है उन भर्तियों के बच्चे निश्चिंत होकर अपनी तैयारी करते रहें। जो बचे हुए ग्रुपों के पदों की टेंटेटिव रिटन एग्जाम डेट आई है वो सारे के सारे बच्चे भी उसी डेट को फाइनल मानकर तैयारी करते रहें। आपको ज्वाइनिंग देगी सरकार, इतनी पागल नहीं है, सरकार को पता है कि कितना नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा यदि वो इन भर्तियों को पूरी नहीं करेगी, सरकार के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सरकार बहुत कुछ सोचती है, ऐसा नहीं है कि उसने आंखें बंद करके ऐसे ही टेंटेटिव रिटन एग्जाम की डेट अनाउंस कर दी होगी। मेरे बच्चों वो इलेक्शन से पहले हर हाल में क्या करेंगी, भर्तियां पूरी करेंगी। मैं आपको पूरा का पूरा ये समझा देता हूं। सबसे ज्यादा जो बच्चे टेंशन में है वो ग्रुप छप्पन सत्तावन वाले हैं, पुलिस भर्ती वाले हैं, ग्रुप डी के जो बचे हुए पद हैं उनके ऊपर जो ज्वाइनिंग होनी है वो बच्चे टेंशन में हैं, या मेरे बच्चों बात करें तो इनके अलावा जो और अन्य ग्रुपों के बच्चे हैं वो भी टेंशन में हैं। तो आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा, आपका लिखित परीक्षा भी होगी, आपका रिजल्ट भी आएगा इसी आचार संहिता के अंदर और आपको ज्वाइनिंग भी दी जाएगी। लेकिन देखिएगा पहले जो बच्चों रिजल्ट आने के बाद ज्वाइनिंग दी जाती थी ना, तो मंत्री है, मुख्यमंत्री है या सरकार के सरकारी अधिकारी हैं, वो क्रेडिट लेते थे। अब वो क्रेडिट नहीं ले सकेंगे, चुपचाप उनको ज्वाइनिंग देके बच्चों ज्वाइन करवाना पड़ेगा। अब मुख्यमंत्री या मंत्री कोई भी अपॉइंटमेंट लेटर यानी कि जो उनका नियुक्ति पत्र है मेरे बच्चों, वो नहीं बांट सकते हैं सार्वजनिक स्थल के ऊपर, कोई भी प्रोग्राम इस प्रकार का नहीं कर सकते हैं। तो इसका मतलब वो चिल्ला नहीं सकते हैं कि हमने इतने पदों पर अब नियुक्ति दे दी है आचार संहिता में। नहीं, चुपचाप आपको क्या करना पड़ेगा, इन बच्चों को ज्वाइनिंग करवानी पड़ेगी और बच्चा सब कुछ जानता है, ठीक है। मेरे बच्चों देखिएगा, आचार संहिता जो लागू हुई है कल से हरियाणा के अंदर चुनाव तारीखों का ऐलान होने के साथ ही, तो मैं आपको बता देता हूं कि बच्चों भर्तियों के ऊपर जो भर्तियां पहले से चल आ रही हैं उनके ऊपर इस आचार संहिता का कोई असर नहीं है। और एक आप लोगों को एग्जाम्पल भी दे देता हूं, आपने देखा होगा कि जब जींद विधानसभा का उपचुनाव हुआ था मेरे बच्चों, तो उस दौरान भी ग्रुप डी की ज्वाइनिंग दी गई थी। वो इसीलिए दी गई थी क्योंकि वो भर्ती प्रक्रिया पहले से चलती आ रही थी और जो भर्ती प्रक्रिया आचार संहिता लगने से पहले जिसके ऊपर एक्शन हो चुका होता है, जो वो प्रोसेस आगे बढ़ चुका होता है, उसको आचार संहिता के अंदर भी पूरा किया जा सकता है, ठीक है। तो संपूर्ण जानकारी आपके पास होनी चाहिए। तो पहले से जो भर्तियां चल रही हैं उनकी लिखित परीक्षा होगी, जैसे पुलिस की लिखित परीक्षा होगी, लिखित परीक्षा के बाद रिजल्ट आएगा, ग्रुप छप्पन सत्तावन का भी रिजल्ट आएगा और इन सभी बच्चों को बच्चों ज्वाइनिंग भी मिलेगी। तो आप लोग जो है ना अपनी तैयारी में बिल्कुल भी कमी मत आने दें। जो जोश आपका कल तक था उस जोश को आप डबल कर लीजिएगा। आचार संहिता नाम सुनने के बाद आपका जो जोश है वो थोड़ा बहुत कम हुआ होगा, लेकिन उस जोश को थोड़ा बहुत कम नहीं बल्कि बहुत ज्यादा ऊपर और डबल करके चलना है, क्योंकि मैंने बोला है रिजल्ट और ज्वाइनिंग आपकी होगी। बच्चों हाई कोर्ट के अंदर जितनी भी भर्तियां गई हुई थी ना, तो उन भर्तियों पर भी कोई असर नहीं है, ग्रुप सी की सारी की सारी भर्तियां, ठीक है। तो बच्चों हाई कोर्ट के आदेश पे तो चुनाव से एक दिन पहले भी रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि ये भर्तियां जो है ना ये लेट हुई हैं, हाई कोर्ट के अंदर ये चली गई थी। हाई कोर्ट ने इनको छह महीने का टाइम दे रखा है HSSC को कि हर हाल में सारी भर्तियों के री एग्जाम लेकर आपको क्या करना पड़ेगा, रिजल्ट और ज्वाइनिंग बच्चों को देनी पड़ेगी। बच्चों जेबीटी जो मेवात कैडर की भर्ती है इसकी लिखित परीक्षा ले ली जाएगी, लेकिन इसका जो परिणाम है ना वो चुनाव के बाद आएगा, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन लिखित परीक्षा ले ली जाएगी, चुनाव परिणाम के बाद, चुनाव जो आएगा, चुनाव के बाद इसका क्या आएगा मेरे बच्चों, परिणाम आएगा, ठीक है। हरियाणा पुलिस भर्ती जो 6000 कांस्टेबल चली हुई है ये मैंने आपको बता ही दिया है। साथ ही साथ मेरे बच्चों नई भर्ती का विज्ञापन अब जारी नहीं होगा, और यही कारण था कि कल आपने दो से तीन एडवर्टाइजमेंट HSSC की तरफ से देखे हैं, क्योंकि HSSC को सरकार ने पहले ही बता दिया होगा कि आज आचार संहिता लगेगी, तो इससे पहले पहले आप जो भी एडवर्टाइजमेंट सरकारी नौकरी का निकालना चाहते हैं वो निकाल लीजिएगा। और एडवर्टाइजमेंट आने के बाद आचार संहिता लग ही गई थी। तो मेरे बच्चों इसके अलावा अब कोई भी नई भर्ती का एडवर्टाइजमेंट आपको अक्टूबर चार तारीख तक नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। तो नई भर्ती का विज्ञापन नहीं जारी हो सकता है, लेकिन जो विज्ञापन जारी हो चुका है उसके फॉर्म डलवाए जा सकते हैं, लेकिन उसको पूरा नहीं किया जा सकता। मैंने आपको बताया है जिस एडवर्टाइजमेंट के ऊपर कोई भी प्रोसेस नहीं हुआ होगा, एक्शन नहीं हुआ होगा, आचार संहिता के अंदर बच्चों उसको पूरा नहीं किया जा सकता। लेकिन जिन भर्तियों के ऊपर सरकार का कमीशन काम कर रहा है, जिसने काफी प्रोसेस पूरी कर ली है, बच्चों उनको आचार संहिता के अंदर पूरा किया जा सकता है, ठीक है। तो ये सभी बच्चों के लिए एक राहत की खबर है। आप लोग अपनी तैयारी करते रहें, आप मेरे बच्चों मायूस ना हो, आप अपने अंदर नेगेटिव विचार मत लेके आए कि अब भर्तियां नहीं होंगी, ठीक है। अब ये सरकार सारा का सारा सोच समझ के चलती है, जो बातें हमें नहीं पता होती वो सरकार को बखूबी पता होती है, ठीक है। तो ये आचार संहिता जो शब्द आया है, कल से मेरे पास कम से कम सौ से भी ज़्यादा मैसेज आ चुके हैं कि सर अब हम क्या करें, अब हम क्या करें। मैं बोलता हूं कि अब तुम और जोश से तैयारी करो, क्योंकि आपकी लिखित परीक्षा भी होगी, आपकी ज्वाइनिंग भी आएगी और मेरे बच्चों आपका रिजल्ट भी आएगा। अब देखिएगा, ये बात सिर्फ मैं नहीं बल्कि आज ये न्यूज़पेपर में भी आया है कि HPSC HSSC result जारी कर सकता है और नियुक्ति भी दी जा सकती है मेरे बच्चों, ठीक है, नियुक्ति भी दी जा सकती है। तो इसके अलावा मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने यह भी बोला है कि यदि कोई भी इश्यू आता है तो भारत के चुनाव आयोग से हम मार्गदर्शन लेके उस प्रोसेस को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन बच्चों को लेकर सरकार जो है ना वो इतनी ही सीरियस है जितने बच्चे हैं, यानी कि उनको ज्वाइनिंग लेटर दिए जाएंगे। ये ज्वाइनिंग लेटर अब मंत्री और किसी मुख्यमंत्री के हाथों से नहीं दिए जाएंगे। तो हमें तो ज्वाइनिंग लेटर चाहिए, हमें मुख्यमंत्री और मंत्रियों के हाथों से नहीं चाहिए, ठीक है मेरे बच्चों। इसके अलावा जो बच्चे स्किल के अंदर अपना फ्यूचर देख रहे हैं, खास तौर पे योगा, तो योगा इंस्ट्रक्टर का आप डिप्लोमा कर सकते हैं, लेवल फाइव इसे कहा जाता है मेरे बच्चों। और ये जो आपका डिप्लोमा होगा ये अपने हरियाणा की सरकारी जो यूनिवर्सिटी है पलवल के दुधौला गांव के अंदर, जो आप haryana gk में भी पढ़ते होंगे, विश्वकर्मा स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी, वहां से होगा। क्वालिफिकेशन मेरे बच्चों इसकी दसवीं और प्लस टू रहने वाली है, ठीक है। अंतिम तारीख जो है ना वो बीस अगस्त है। बीस अगस्त के बाद मेरे बच्चों आप इसके अंदर एडमिशन नहीं ले पाएंगे, तो बीस अगस्त इसकी अंतिम तारीख है। तो जिस भी बच्चे को इस डिप्लोमा से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए वो इस नंबर से आप मेरे को कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। आगे योगा की बहुत सारी भर्तियां आएंगी, केंद्र के अंदर भी आएगी और राज्य के अंदर भी आएगी। जैसे अभी अपने हरियाणा के अंदर एच के आर एन में योगा की भर्तियां निकली थी, आपने फॉर्म डाल दिया होगा जिसके पास ये डिप्लोमा था। बच्चों सरकारी यूनिवर्सिटी है तो मेरे हिसाब से आपके दिमाग में ये भी नहीं आएगा कि ये चलेगा नहीं चलेगा, क्योंकि सरकारी यूनिवर्सिटी जब कोर्स करवा रही है तो इसका मतलब उस कोर्स को कोई रोक नहीं सकता है, ठीक है। तो मेरे बच्चों कोई भी आप कोर्स मेरे से करते हैं तो आपके साथ फ्रॉड होगा, ये दिमाग से ही निकाल देना, ठीक है, क्योंकि आप लोगों का जो भरोसा है, विश्वास है, उसी विश्वास के साथ हम बहुत जेन्युइन तरीके से जो आपके रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट होंगे, जहां से आपका किया गया डिप्लोमा कहीं पर भी नहीं रुकेगा, मेरे बच्चों वहां से मैं आप लोगों को इन कोर्सेज की जो गाइडेंस है वो देता रहूंगा। तो यूजीसी अप्रूव्ड भी है और हरियाणा सरकार से भी मान्यता प्राप्त है, भारत की पहली स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी है। तो मेरे बच्चों यदि आप एडमिशन लेते हैं 20 तारीख से पहले तो आपको स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, योगा मैट दिया जाएगा, ऑनलाइन क्लासेस आपको दी जाएगी, ठीक है। और बाकी जो भी आपके दिमाग में इस कोर्स से रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन आता है तो इस नंबर के ऊपर कॉल या व्हाट्सएप आप कर सकते हैं। तो मेरे बच्चों दोनों इंपॉर्टेंट जानकारी, एक योगा की अंतिम तारीख और एक साथ के साथ आचार संहिता, जिसके बाद बच्चा जो है कल से कंफ्यूज हो चुका था, मेरे हिसाब से ये वीडियो उसको राहत देगी और दोबारा से मेरे बच्चों वो अपनी जो पढ़ाई है उसको डबल स्पीड से आगे बढ़ाएगा और जो सरकारी नौकरी लगने का सपना है वो अपना पूरा करेगा। कोई भी इसके अलावा अन्य आपका क्वेश्चन है तो वो आप कमेंट सेक्शन के अंदर छोड़ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर उस क्वेश्चन के ऊपर हम जरूर चर्चा करेंगे। Thank you, bye bye, love you आप सभी को।